आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनोट करें Hello everyone, एक प्रशन है हमारे पास कि विज्ञान ब्रिज की भुजाओं में प्रतिरोध जित्तर में दिखाए अनुसार लगा रखे है प्रतिरोध आर के समानंतर क्रम एक्स में कितने ओम का प्रतिरोध लगावे कि ब्रिज संतुलित हो जावे तो यहाँ पर मुझे बताना है कि हमने कितने ओम का प्रतिरोध लगाना है ताकि हमारे पास जो ब्रिज है वो संतुलित हो जाए अब हम जानते हैं संतुलन के लिए जो हमारे पास स्थिती होती है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं संतुलन के लिए संतूलन के लिए जो हमारे पास थिती होती है वो होता है P बटे Q बराबर होता है R बटे S P का मान कितना है 100 Ohm और R का मान हमारे पास Q का मान कितना है 10 बराबर अब R के साथ क्या है X किसमे है श्रेणी करम में सुरी पार्शयो करम में है तो यहां पर आएगा 25 गुणा X बटे 25 जमा X और S का मान हमारे पास है 2.25 यहां से समीकंड को हल किया तो हमारे पास जो मान आएगा जैसे हम समीकंड को हल करते हैं तो यहां से हमारे पास 2.25 यह जाएगा हमारे पास 25 जमा X और साथ में हमारे पास यहां पर गुणा हो 25 जम्ह एक्स बराबर 1 बटे 9 एक्स तो एक्स माइनस यहां से मान आएगा हमारे पास 1 बटे 9 यहां पर हमारे पास मान आएगा एक्स माइनस 1 बटे 9 एक्स बराबर हो जाएगा हमारे पास यह हम इसकी दो बारस इसको step wise हल करते हैं तो हमारे पास यहां से मान आएगा 22.5 25 जमा x बराबर है 25x यहां से इसकी गुणा की तो मान आएगा 5 6 2.5 जमा 22.5 x बराबर है 25x तो अब इसको हल किया 25x माइनस 22.5 x बराबर है 56 2.5 जमा इसको हम हल करते हैं तो जैसे अगर हम 25 माइनस 22.5 करेंगे तो यह मान आएगा हमारे पास 2.5 x बराबर है 562.5 x का मान आएगा 562.5 बटे 2.5 तो अब इसको हल किया 562.5 को भाग किया 2.5 से तो x का मान आएगा 225 तो जो प्रतिरोध होगा हमारे पास संतूलन के लिए उसका मान होना चाहिए 225 ओम तब भी हमारे पास यह संतूलित होगा तो यह हमारे पास का मान होगा पक्षचवणी से बारवी से लेकर नीट IIT JE वो एडवांस के लेबल तक एक करोड से जादर चातरों का भरोज़ा आज ही डाउनूट करें डाउटने डाप या वच्चाप करें अपने सारे डाउट्स आज चार्सो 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 पर